गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीकली वोकैबुलरी के रिवीजन की। ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि प्रीवियस सिक्स डेज में जितना भी हमने वोकैब किया है तो हर संडे को हम उसका रिवीजन करते हैं। ये वीडियो आप ज़रूर ज़रूर करके देखा कीजिए और वीडियो पूरा देखा कीजिए, तो फटाफट से आपको रिवाइज हो जाएगा, आपके रिवीजन में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये वीडियो। फटाफट से शुरुआत करते हैं वीडियो की। पहला हमारा वर्ड पच्चीस तारीख से शुरू हो रहा है, वीक हमारा पच्चीस तारीख से शुरू हुआ था, तो पहला हमारा वर्ड था पच्चीस पच्चीस तारीख का मिटिगेटिंग। मिटिगेटिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज़ हुआ है। मिटिगेटिंग का मतलब होता है किसी भी चीज़ की कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है तो उसकी गंभीरता को कम कर देना, हल्का कर देना, उसको शांत कर देना, मतलब उसकी इंटेंसिटी को कम करना, उसकी सीरियसनेस को कम कर देना, उसको बोला जाएगा मिटिगेटिंग। और एक बात और मैं बता दूं आपको, इसके इसमें सिर्फ हम वर्ड ही डिस्कस करते हैं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में आप ये भी बताइएगा कि सिर्फ वर्ड ही सफिशिएंट है। मेरे ख्याल से तो वर्ड ही सफिशिएंट है, क्योंकि रिवीजन का मतलब ही यही है कि फटाफट से आप वर्ड को देखें और मैं जो एक्सप्लेन कर रहा हूँ उस पर थोड़ा सा ध्यान दें आप, तो मोर देन सफिशिएंट है मेरे हिसाब से, तो काफ़ी है। बाकी आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। नेक्स्ट हमारा वर्ड है कन्वीन। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। कन्वीन का मतलब होता है बैठक बुलाना, मीटिंग बुलाना, बैठक आयोजित आयोजित करना, उसे बोला जाएगा कन्वीन। अगला हमारा शब्द है डिसरप्टेड। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। डिसरप्टेड का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह की कोई बाधा उत्पन्न करना, कोई रुकावट पैदा करना, विघ्न पैदा करना, उसे बोला जाएगा डिसरप्टेड। अगला हमारा शब्द है कंसर्टेड। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। कंसर्टेड का मैंने आपको दो तरह से मतलब बताया था और पिछले वीक दोनों तरह से ये वर्ड यूज हुआ था एडिटोरियल में। पहला, आप कंसर्टेड का मतलब होता है कि किसी भी काम को करने के लिए हम भरपूर प्रयत्न कर रहे हैं, जी तोड़ हम मेहनत कर रहे हैं, उसे बोला जाता है कंसर्टेड। दूसरा मैंने मतलब आपको बताया था कि सभी लोग मिलजुल कर किसी काम को एक साथ करें, कलेक्टिव एफर्ट रहें सबके, उसे भी बोला जाएगा कंसर्टेड। तो आप दोनों कंटेक्स्ट में याद रख लीजिएगा, मैंने दोनों में आपको बता दिया है। नेक्स्ट हमारा वर्ड है कमेमोरेट। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। कमेमोरेट का मतलब होता है आ, हम कोई चीज़ मना रहे हैं, किसी आ, किसी की चीज़, किसी किसी की याद में, जैसे शहीदी दिवस मनाया जाता है, हम गणतंत्रता दिवस मनाते हैं, स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, तो किसी घटना के विशेष की याद में मनाया जाने वाला स्मरण उत्सव, उसे बोला जाता है कमेमोरेट। अगला हमारा शब्द है अमेजरी। अमेजरी वर्ड यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ। अमेजरी का मतलब होता है जो हमारे एम्बेसडर होते हैं फॉरेन में, प्रतिनिधि, दूत या गुप्तचर भी बोल सकते हैं, एनवॉय, एम्बेसडर, एजेंट, उन्हें बोला जाएगा एमेजरी। अगला हमारा शब्द अबेट। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। अबेट का मतलब होता है किसी भी चीज़ के प्रभाव को कम करना, रोकथाम करना, किसी चीज़ की गिरावट होना किसी चीज़ में, उसे बोला जाएगा अबेट। अगला हमारा शब्द एनश्राइंड। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। एनश्राइंड का मतलब मैंने दो तरीके से आपको बताया था। एक तो जो हमारे पवित्र स्थान होते हैं, जैसे हमारे मंदिर होते हैं, मंदिर मस्जिद, आप जो भी पवित्र स्थान होते हैं, तो उन्हें बोला जाता है एनश्राइंड। दूसरे कंटेक्स्ट में मैंने लिखा है यहाँ पे किसी भी चीज़ को सुरक्षित रखा जाना, प्रोटेक्ट करना किसी चीज़ को, उसे भी बोला जाएगा एनश्राइंड, जो एडिटोरियल में ये यूज हुआ था इस कंटेक्स्ट में। अगला हमारा अगला हमारा वर्ड है ग्लेशियल। ग्लेशियल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। ग्लेशियल का मतलब होता है धीरे धीरे से, मतलब बहुत ठंडा, ग्लेशियर से आप समझ लीजिए इसका मतलब, ग्लेशियर से, ग्लेश-, ग्लेशियल से इसका मतलब समझ लीजिए आप कि मतलब बर्फ़ कैसा होता है, बहुत ठंडा होता है, बहुत बर्फीला होता है। तो किसी भी चीज़ में बड़ी स्लो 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 मूवमेंट होना, धीरे धीरे मूवमेंट होना किसी चीज़ में, मतलब मंद मंद गति से विकास होना, बहुत ही मतलब मंद गति से धीरे धीरे, उसे बोला जाता है ग्लेशियल। ग्लेशियल ध्यान रखिएगा, प्रोनाउंस कैसे करना है, ग्लेशियल। अगला हमारा शब्द है रेपरेशन। यहाँ पे नाउन की तरह यूज है और रेपरेशन का मतलब होता है, हाँ रेपरेशन ही है, हाँ रेपरेशन, इसका मतलब होता है मुआवजा या हर्जाना। कहीं पे किसी तरह का कोई नुकसान हुआ है तो उसके बदले में उसको मुआवजा देना, हर्जाना देना, उसकी हानि पूर्ति करना, क्षतिपूर्ति करना, उसे बोला जाएगा रेपरेशन। अगला हमारा शब्द है मस्टर। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। मस्टर का मतलब होता है बटोरना, किसी चीज को इकट्ठा करना, जुटाना, उसे बोला जाएगा मस्टर। नेक्स्ट हमारा वर्ड है प्रोवर्बियल। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ। प्रोवर्बियल का मतलब होता है जैसे लोकोक्ति या मुहावरे होते हैं पुरानी, जैसे कहावतें होती है कि भैंस के आगे बीन बजाने से क्या होगा, जो हम डिस्कस भी करते हैं सुबह सुबह इडियम्स और फ्रेजेस के साथ हम क्या डिस्कस करते हैं और इडियम्स और फ्रेजेस डिस्कस करते हैं, तो उसे ही बोला जाता है प्रोवर्बियल, पुरानी कहावतें या मुहावरे, दैट इज कॉल्ड प्रोवर्बियल। अगला हमारा शब्द है ग्रिम। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। ग्रिम का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जो बेहद विकट हो, बहुत ज्यादा डरावनी हो, बहुत ज्यादा डराने वाली हो, उसे बोला जाता है ग्रिम। अगला हमारा शब्द है सबटरफ्यूज। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। सबटरफ्यूज का मतलब होता है किसी से किसी तरह की कोई बेईमानी करना, कोई छल करना, कोई चाल चलना, किसी को डिसीव करने के लिए कोई चाल चलना, ट्रिक करना, उसे बोला जाएगा सबटरफ्यूज। अगला हमारा शब्द है रैंकल। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। रैंकल का मतलब होता है दुख पहुंचना या भड़क उठना किसी बात को लेकर, इरिटेशन होना, हमें थोड़ी इरिटेशन होना किसी बात को लेकर, गुस्सा आ जाना, थोड़ा सा दुख पहुंचना हमें, दैट इज कॉल्ड रैंकल। अगला हमारा शब्द है डिस्कॉर्डेंट। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ। डिस्कॉर्डेंट का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो कि बिल्कुल भी, बिल्कुल ही बेमेल हो, असंगत हो, उसे बोला जाता है डिस्कॉर्डेंट। अगला हमारा शब्द है स्ट्रिंजेंट। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ। स्ट्रिंजेंट का मतलब होता है ऐसे कोई नियम या कानून जो कि बेहद सख्ती के साथ इम्प्लीमेंट किया जाए, बहुत सख्त कानून नियम होना, उसे बोला जाएगा स्ट्रिंजेंट। अगला हमारा शब्द है रीटरेटिंग। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। रीटरेटिंग का मतलब होता है किसी भी बात को बार बार कहना, बार बार दोहराना किसी बात को, उसे बोला जाएगा रीटरेटिंग। अगला हमारा शब्द है अपरेटस। अपरेटस यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। अपरेटस का भी मैंने दो तरीके से मतलब बताया था आपको। एक बताया था मैंने काम करने के तरीके, कोई भी संस्था है या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है वो किस तरह से क्या क्या मेथड्स हैं जिसके अंतर्गत वो काम करती है, कोई भी संगठन या कोई भी व्यक्ति, क्या क्या टेक्निक्स हैं, उसके बाद क्या क्या विधियां हैं काम करने की, क्या क्या तरीके हैं, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज होता है अपरेटस। एक मैंने और मेथड बताया था आपको कि किसी भी तरह के उपकरण या सामग्री, कोई टूल्स है, कोई इक्विपमेंट है, कोई मशीन है, दैट इज आल्सो कॉल्ड अपरेटस।
अगला हमारा शब्द है बेरेटेड, यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। बेरेटेड का मतलब होता है किसी को डांटना, फटकारना, धम, धमकाना। किसी ने किसी तरह की कोई गलती की है तो उसको रिब्यूक करना, स्कोल्ड करना, फट, फटकारना उसको, दैट इज कॉल्ड बेरेटेड। अगला हमारा शब्द है डिटेन, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। डिटेन का मतलब होता है किसी को जेल में डाल देना या कुछ करने से रोकना, किसी को जेल में डाल देना, कारावास में डाल देना, उसे बोला जाता है डिटेन। अगला हमारा शब्द है इम्पैस। इम्पैस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इम्पैस का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह की कोई रुकावट, कोई अवरोध की स्थिति या गतिरोध की स्थिति, उसे बोला जाएगा इम्पैस। अगला हमारा शब्द है प्रोलॉन्ग्ड, यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। प्रोलॉन्ग्ड का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो कि बहुत देर तक चले, आवश्यकता से अधिक समय तक चलना, दीर्घकालीन, देर तक चलने वाला, दैट इज कॉल्ड प्रोलॉन्ग्ड। अगला हमारा शब्द है कंसर्टेड। देखिए फिर से ये वर्ड आ गया कंसर्टेड, तो यहाँ दूसरे कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज हुआ था। यहाँ ये वर्ड यूज हुआ था एडिटोरियल में, एक साथ मिलजुल कर काम करना सभी लोगों का, कलेक्टिव एफर्ट्स करना किसी काम को करने के लिए, उसे बोला गया था कंसर्टेड। तो मैंने दोनों आपको कंटेक्स्ट इसके बता दिए थे कि किस किस दोनों किन किन दो कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज होगा कंसर्टेड। एक तो होगा किसी भी काम को करने की जी तोड़ मेहनत करना, उसको काम काम करने के लिए जी तोड़ कोशिश करना, भरपूर कोशिश करना, बहुत ज़्यादा मेहनत करना, भरसक प्रयत्न करना। और दूसरा कंटेक्स्ट हो गया मिलजुल कर काम करना, दैट इज कॉल्ड कंसर्टेड। अगला हमारा शब्द है इंटरमिनेबल, यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ। इंटरमिनेबल का मतलब होता है कोई चीज़ बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा देर तक चलने वाली है, बहुत अत्यधिक लंबा होने के कारण वो हमें बहुत ज़्यादा अनइंटरेस्टिंग लगे, उबाऊ सा लगे, उसे बोला जाता है इंटरमिनेबल। अगला हमारा शब्द है ग्रीवेंसेस, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। ग्रीवेंसेस का मतलब होता है हमारे साथ किसी तरह का कोई अन्याय हुआ है, उसका, उसकी शिकायत करना, कंप्लेंट करना, उसकी अपना अपना दुख दुखड़ा सुनाना किसी को, उसे बोला गया है ग्रीवेंसेस। अगला हमारा शब्द एजिटेशन, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एजिटेशन का मतलब होता है आंदोलन करना, अपनी मांगे मनवाने के लिए धरना प्रदर्शन करना, आंदोलन करना, उसे बोला जाता है एजिटेशन। अगला हमारा शब्द अनसेवरी, यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ। अनसेवरी का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो बेहद ही घृणित हो, बदनाम हो, या मैंने दूसरे कंटेक्स्ट में आपको बताया था अस्वादिष्ट भोजन, जिस भोजन में बिल्कुल भी टेस्ट ना हो, जो टेस्टलेस हो, उसे भी बोला जाता है अनसेवरी। अगला हमारा शब्द है रिपील, यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। रिपील का मतलब होता है किसी भी चीज़ को कैंसिल कर देना, रद्द कर देना किसी चीज़ को, ऑफिशियली तौर पे, औपचारिक तौर पर किसी को रद्द कर देना, निरस्त कर देना, किसी चीज़ को कैंसिल कर देना, दैट इज कॉल्ड रिपील। अगला हमारा शब्द है डिस्टॉर्शन, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। डिस्टॉर्शन का मतलब होता है कि किसी के कोई ओरिजिनल है चीज़ में तो उसमें उसकी ओरिजिनलिटी जो है, ओरिजिनलिटी जो है उसमें चेंज कर देना, उसमें किसी प्रकार की खामी पैदा कर देना, विकृति पैदा कर देना, कुरूपता पैदा कर देना, या चीज़ों को तोड़ मरोड़ कर पेश, पेश करना, उसे बोला जाता है डिस्टॉर्शन। अगला हमारा शब्द है स्टेक होल्डर, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। स्टेक होल्डर का मतलब होता है हितधारक, किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट रखने वाला, हितधारक, हित रखने वाला, उसे बोला जाएगा स्टेक होल्डर। अगला हमारा शब्द है अप्रीहेंशन, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। अप्रीहेंशन का मतलब होता है किसी किसी से भय लगना, किसी चीज़ का डर या गिरफ्तारी, दूसरे कंटेक्स्ट में हम बोल सकते हैं गिरफ्तारी, गिरफ्तार होना, उसे बोला जाएगा एप्रीहेंशन। अगला हमारा शब्द है कैचमेंट, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कैचमेंट का मतलब होता है जैसे डैम में पानी इकट्ठा हम करते हैं, पानी को इकट्ठा करना, जल ग्रहण, जल संग्रहण, उसको बोला जाएगा कैचमेंट। अगला हमारा शब्द है कमरेडरी। कमरेडरी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कमरेडरी का मतलब होता है हाँ, लोगों के साथ मिलजुल कर रहना, सौहार्दपूर्ण भावना से, भाईचारे से, ठीक है, उसे बोला जाएगा कमरेडरी। अगला हमारा शब्द है चावनिज्म, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। चावनिज्म का मतलब होता है, चावनिज्म का मतलब होता है अपना राष्ट्र, अपनी जाति या अपने धर्म को सबसे ऊपर रखना, सर्वोपरि रखना, मतलब उसी को ही सब कुछ मानना, दूसरे को तुच्छ समझना, दूसरे की अपेक्षा करना, उसे बोला जाता है चौवनिज्म। अगला हमारा शब्द है स्टेक होल्डर, रिपीट हो गया वर्ड दोबारा से, वही मैं बोलना चाहूंगा आपको कि हित रखने वाला, हितधारक, इंटरेस्टेड पार्टी, किसी चीज़ में हम हमारा शेयर है या हम हित रख रहे हैं कहीं पे, हितधारक, उसको बोला जाएगा स्टेक होल्डर। अगला हमारा शब्द है सोवरेंटी, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। सोवरेंटी का मतलब होता है किसी भी देश की स्वयं शासन चलाने की शक्ति, उसे बोला जाता है प्रभुता या संप्रभुता, दैट इज कॉल्ड सोवरेंटी। अगला हमारा शब्द है फ्रजाइल, यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। फ्रजाइल का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो बेहद नाजुक हो, बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो, बहुत ज़्यादा दुर्बल होना, जिसे इजीली हर्ट किया जा सके, दैट इज कॉल्ड फ्रजाइल। अगला हमारा शब्द है केओस, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। केओस का मतलब होता है एकदम से पूरी तरह से गड़बड़ की स्थिति होना, अव्यवस्था की स्थिति, डिसऑर्डर, कंफ्यूजन, टर्मोइल, उसे बोला जाएगा केओस। अगला हमारा शब्द है प्रोक्लेम, यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। प्रोक्लेम का मतलब होता है औपचारिक तौर पर किसी किसी चीज़ की घोषणा करना, पब्लिकली, फॉर्मली किसी चीज़ को बताना, पब्लिकली डिक्लेयर करना किसी चीज़ का, अनाउंसमेंट करना, दैट इज कॉल्ड प्रोक्लेम। अगला हमारा शब्द है डिसबैंड, यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। डिसबैंड का मतलब होता है चीज़ों को अलग अलग करना, छिन्न भिन्न करना, सेपरेट करना, डिसॉल्व करना, स्कैटर करना, दैट इज कॉल्ड डिसबैंड। अगला हमारा शब्द है इम्प्रिजन्ड, यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इम्प्रिजन्ड का मतलब होता है किसी को जेल में डाल देना, कैदी बना देना, बंदी बना देना, दैट इज कॉल्ड इम्प्रिजन्ड। अगला हमारा शब्द है सोर्ड, यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। सोर्ड का मतलब होता है किसी भी चीज़ में बड़ी तेजी के साथ वृद्धि होना, बहुत तेजी के साथ बढ़ना किसी चीज़ का, अत्यधिक वृद्धि होना, उसे बोला जाएगा सोर्ड। अगला हमारा शब्द है रिजीम, यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है। रिजीम का मतलब होता है सरकार की शासन चलाने की व्यवस्था, प्रशासन या शासन प्रणाली, उसे बोला जाएगा रिजीम। अगला हमारा शब्द है जेनोसाइड, यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है। जेनोसाइड का मतलब होता है किसी भी किसी विशेष जाति के लोगों या किसी विशेष धर्म से संबंध रखने वाले लोगों का सामूहिक उनकी हत्या कर देना, सामूहिक हत्याकांड, नरसंहार, उसे बोला जाएगा जेनोसाइड। अगला हमारा शब्द है स्टिफ, यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। स्टिफ का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ है जो बहुत ही कठोर हो, बहुत ही कड़ी हो, सख्ती के साथ इम्प्लीमेंट की जाए चीज़ें, या फिर ऐसी चीज़ जो कि मतलब जिसमें फ्लेक्सिबिलिटी बिल्कुल भी ना हो, जो इनफ्लेक्सिबल हो, उसे बोला जाएगा स्टिफ।
अगला हमारा शब्द है डिजिस्ट। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज, यूज हुआ है। डिजिस्ट का मतलब होता है किसी भी चीज़ से परहेज करना या किसी चीज़ को छोड़ देना, कोई चीज़ करने से रुक जाना, दैट इज कॉल्ड डिजिस्ट। अगला हमारा शब्द है प्रोब। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। प्रोब का मतलब होता है किसी भी चीज़ के बारे में जांच पड़ताल करना, खोजबीन करना, इन्वेस्टिगेशन करना किसी चीज़ की, दैट इज कॉल्ड प्रोब। अगला शब्द है वर्डिक्ट। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। वर्डिक्ट का यूज होता है न्यायालय की ज्यूरी, जो जजों की ज्यूरी होती है जब वो कोई फैसला सुनाती है, कोई निर्णय देती है अपना, दैट इज कॉल्ड वर्डिक्ट। या हम बोल सकते हैं बहुत सोच विचार विमर्श करने के बाद जो डिसीजन दिया जाता है, दैट इज ऑल्सो कॉल्ड वर्डिक्ट। अगला हमारा शब्द है स्टर्न। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। स्टर्न का मतलब होता है बहुत ज़्यादा गंभीर होना, निर्दयी होना या फिर कठोरता भरा व्यवहार करना, बड़ा हार्श व्यवहार करना, दैट इज कॉल्ड स्टर्न। अगला हमारा शब्द इंटरवेंशन। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। इंटरवेंशन का मतलब होता है रुकावट पैदा करना कहीं भी या व्यवधान पैदा करना, किसी तरह का हस्तक्षेप करना या बीच बचाव करना, दैट इज कॉल्ड इंटरवेंशन। अगला हमारा शब्द है रिबफ। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। रिबफ का मतलब होता है किसी भी चीज़ को अस्वीकार कर देना या किसी को दुत्कारना, झिड़कना किसी को, दैट इज कॉल्ड रिबफ। अगला हमारा शब्द है रेवलेशन। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। रेवलेशन का मतलब होता है किसी बात का उजागर हो जाना, मतलब कोई रहस्य है, कोई गोपनीय कोई बात है तो उसका सबके सामने आ जाना, रहस्य उद्घाटन होना, प्रकटीकरण होना किसी चीज़ का, दैट इज कॉल्ड रेवलेशन। अगला हमारा शब्द इंट्रूसिव। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ। इंट्रूसिव का मतलब होता है अनुचित रूप से बिना, बिना कुछ सोचे समझे कहीं पे टांग अड़ाना, मतलब हमारा कोई तुक नहीं बनता है और हम वहाँ पे कहीं, कहीं बोले या अपना अनुचित रूप से हस्तक्षेप करें या फिर घुसपैठ करना कहीं पे, दैट इज कॉल्ड इंट्रूसिव। अगला हमारा शब्द है इलेक्ट्रिसिटी। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। इलेक्ट्रिसिटी का मतलब होता है बहुत किसी भी काम को करने में बहुत ही क्विकनेस दिखाना, फुर्ती दिखाना, तत्परता दिखाना, जोश एवं उत्साह दिखाना, उसे बोला जाएगा इलेक्ट्रिसिटी। अगला हमारा शब्द है सब्सटेंशिएटेड। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। सब्सटेंशिएटेड का मतलब होता है किसी भी चीज को सही साबित करना, वेरीफाई करना, कंफर्म करना, प्रमाणित करना, दैट इज कॉल्ड सब्सटेंशिएटेड। अगला हमारा शब्द है अपालिंग। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अपालिंग का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जिससे कि हमें एकदम शॉक लगे, एकदम हम डर जाएं, डर पैदा करने वाला, भयंकर, डरावना, दैट इज कॉल्ड अपॉलिंग। अगला हमारा शब्द है अनरेवल। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ। अनरेवल का मतलब होता है किसी भी चीज को सुलझाना, स्पष्ट बना देना, सॉल्व करना, किसी चीज को समझने योग्य बनाना, दैट इज कॉल्ड अनरेवल। अगला हमारा शब्द है ऑफिस्केशन। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। ऑफिस्केशन का मतलब होता है जानबूझकर प्रॉब्लम क्रिएट करना, जानबूझकर कठिनाई पैदा करना, जानबूझकर चीजों को कॉम्प्लिकेटेड बनाना, अस्पष्ट बनाना, दैट इज कॉल्ड ऑफिस्केशन।
अगला हमारा शब्द है आउटरीच। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। आउटरीच का मतलब होता है बहुत अधिक हमें गुस्सा आ रहा है, ऐसी कोई चीज़ जिससे हमें बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन आ रहा, बहुत ज़्यादा गुस्सा उत्पन्न करने वाली अवस्था, दैट इज कॉल्ड आउटरीच। अगला हमारा शब्द है पोर्ट्रेयल। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। पोर्ट्रेयल का मतलब होता है जैसे एक्टर कोई एक्टिंग करता है, किसी का रोल प्ले वो करता है, या किसी भी चीज़ का चित्रण करना, अभिनेता के द्वारा कोई भूमिका निभाना है, किसी चीज़ का चित्रण करना, दैट इज कॉल्ड पोर्ट्रेयल। अगला हमारा शब्द है डिक्राइड। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। डिक्राइड का मतलब होता है किसी की बदनामी करना, निंदा करना, किसी की बेइज्जती करना, दैट इज कॉल्ड डिक्राइड। अगला हमारा शब्द है विट्रियोलिक। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। विट्रियोलिक का मतलब होता है किसी के, किसी पे ताने मारना, व्यंग्यपूर्ण शब्दों का प्रयोग करना, मतलब तीखे शब्द, कटु शब्दों का यूज करना, व्यंग्य कसना, किसी के ऊपर ताने मारना, दैट इज कॉल्ड विट्रियोलिक। अगला हमारा शब्द है अगास्ट। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अगास्ट का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो कि हमें एकदम से हक्का बक्का कर दे, आश्चर्यचकित कर दे, या हमें थोड़ा सा डर भी लगे, डर पैदा कर दे, दैट इज कॉल्ड अगास्ट। अगला हमारा शब्द है एक। एक यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एक का मतलब होता है चिढ़ाना या गुस्सा दिलाना किसी को, इरिटेट करना, अनॉय करना किसी को, दैट इज कॉल्ड एक। अगला हमारा शब्द है बिगटरी। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। बिगटरी का मतलब होता है अपनी बात पर अड़े रहना, कट्टरपंथीता दिखाना, हटीपन दिखाना, रूढ़िवादिता दिखाना, दैट इज कॉल्ड बिगटरी। अगला हमारा शब्द इनकॉन्ग्रुअस। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ। इनकॉन्ग्रुअस का मतलब होता है बेमेल या असंगत या बेतुका या ऐसी कोई बात जो कि अनइम्पॉर्टेंट हो, अनुपयुक्त होना, दैट इज कॉल्ड इनकॉन्ग्रुअस। अगला हमारा शब्द है रिपरकशन। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। रिपरकशन का मतलब होता है हमारे द्वारा किए गए काम के परिणाम आने, परिणाम आना, कोई नतीजा, उसका रिजल्ट आना, उसके परिणाम या दुष्परिणाम होना, दैट इज कॉल्ड रिपरकशन। अगला हमारा शब्द है वनरेबल। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ। वनरेबल का मतलब होता है ऐसा, ऐसी कोई चीज़ जिसे कि इजीली फिजिकली या, अ, मेंटली जिसे हर्ट किया जा सके, जो बहुत ज़्यादा संवेदनशील हो, नाजुक हो, बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो, उसे बोला जाएगा वनरेबल। अगला हमारा शब्द है कन्वर्जेंस। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। कन्वर्जेंस का मतलब होता है चीज़ों को इकट्ठा करना, एक सूत्र में पिरोना, मिलाना चीज़ों को आपस में, दैट इज कॉल्ड कन्वर्जेंस। अगला हमारा शब्द है एम्ब्रेस। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एम्ब्रेस का मतलब मैंने दो तरीके से आपको बताया था। पहला इसका, पहला जो यूज होगा इसका एम्ब्रेस वर्ड का वो होगा हम अपनी इच्छा से विलिंगली हम कोई चीज़ स्वीकार कर रहे हैं, एक तो ये कंटेक्स्ट है। दूसरा है हम किसी को गले हग कर रहे हैं, बड़े प्यार से हम किसी को गले लगा रहे हैं, प्रेम पूर्वक गले लगाना, उसको भी बोला जाएगा एम्ब्रेस। आप दोनों तरीके से याद रख लीजिएगा वर्ड को, एम्ब्रेस को। अगला हमारा शब्द है अवर्टिंग। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। अवर्टिंग का मतलब होता है किसी भी चीज़ को होने से टालना, किसी भी अप्रिय घटना को होने से टाल देना, दैट इज कॉल्ड अवर्टिंग। अगला हमारा शब्द है मिटिगेट। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। मिटिगेट का मतलब होता है किसी भी चीज़ की गंभीरता को कम कर देना, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है तो उसमें थोड़ी सी कमी कर देना, दैट इज कॉल्ड मिटिगेट। अगला हमारा शब्द है प्रिसाइज, यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। प्रिसाइज का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो बिल्कुल ठीक हो, exact, accurate, that is called precise. अगला हमारा शब्द है बटरेस, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। बटरेस का मतलब होता है किसी भी चीज़ को मजबूती प्रदान करना, सहारा देना, दैट इज कॉल्ड बटरेस। अगला हमारा शब्द है सवियर, यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। सवियर का मतलब होता है ऐसी कोई बातें, ऐसी कोई स्थितियाँ जो कि बहुत ज़्यादा कष्ट पहुँचाने वाली हो, बहुत ज़्यादा गंभीर हो, कठोर हो, उसे बोला जाता है सवियर। अगला हमारा शब्द है अमिड, यहाँ पर प्रेपोजिशन की तरह यूज हुआ है। अमिड का मतलब होता है किसी भी चीज़ के बीच में कुछ हो जाना, के बीच में, के मध्य में, के दौरान, in between, among, that is called amid. अगला हमारा शब्द है स्टेलमेट, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। स्टेलमेट का मतलब होता है गतिरोध की स्थिति होना, प्रोग्रेस ना होने देना किसी चीज़ की, अवरोध की स्थिति, गतिरोध की स्थिति, डेडलॉक, स्टैंड स्टिल, उसे बोला जाएगा स्टेलमेट। अगला हमारा शब्द है स्टिपुलेट्स, यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। स्टिपुलेट्स का मतलब होता है आ, किसी चीज़ को करने की गारंटी देना, ऑफिशियली तौर पर, औपचारिक तौर पर, मतलब कोई चीज़ आवश्यक रूप से किया जाना, या हम ये करेंगे इस तरह से बोलना, गारंटी देना, प्रतिज्ञा करना किसी चीज़ को करने की, दैट इज कॉल्ड स्टिपुलेट्स। अगला हमारा शब्द है सोवरेंटी, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ, रिपीट हो चुका है वर्ड ये, ध्यान से देखिएगा। सोवरेंटी का मतलब होता है किसी भी राष्ट्र की स्वयं अपना शासन चलाने की शक्ति, उसकी स्वतंत्रता, प्रभुता, संप्रभुता, दैट इज कॉल्ड सोवरेंटी। अगला हमारा शब्द है कम्बैट, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। कम्बैट का मतलब होता है किसी से जूझना, युद्ध करना, लड़ाई करना, विरोध करना किसी बात को लेकर, दैट इज कॉल्ड कम्बैट। अगला हमारा शब्द इन्वेजन, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। इन्वेजन का मतलब होता है धावा बोलना, किसी पे आक्रमण करना, हमला करना, अटैक करना, दैट इज कॉल्ड इन्वेजन। अगला हमारा शब्द एनक्रोचमेंट, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। एनक्रोचमेंट का मतलब होता है किसी की जमीन को जबरदस्ती हड़प लेना, अतिक्रमण करना, दैट इज कॉल्ड एनक्रोचमेंट। या मतलब किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी में मतलब बिना आज्ञा के प्रवेश कर जाना, that is also called encroachment. उसी के अंडर आ गई ये चीज़, किसी की ज़मीन को हड़प लेना। अगला हमारा शब्द है प्रोवोकेशन, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। प्रोवोकेशन का मतलब होता है किसी को उकसाना, भड़काना, उत्तेजित करना, दैट इज कॉल्ड प्रोवोकेशन। अगला हमारा शब्द है अब्रोगेशन। अब्रोगेशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। अब्रोगेशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ को ऑफिशियली तौर पर रद्द कर देना, खंडन कर देना किसी चीज़ का, कैंसिल कर देना, निरस्त कर देना, दैट इज कॉल्ड एब्रोगेशन। अगला हमारा शब्द है अमासिंग, यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। अमासिंग का मतलब होता है बेतरतीब तरीके से किसी चीज़ का ढेर लगा देना, इकट्ठा करना, एकत्र करना, दैट इज कॉल्ड अमासिंग। अगला हमारा शब्द है कॉन्ट्रावेंशन, नाउन की तरह यूज हुआ है। कॉन्ट्रावेंशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ का उल्लंघन करना, खंडन करना या विरोध करना, नियम या कानून का पालन ना करना, वॉयलेशन करना, दैट इज कॉल्ड कॉन्ट्रावेंशन।
अगला हमारा शब्द है इन टेटर्स। यहाँ पे ईडियम की तरह ये वर्ड यूज हुआ है। इन टेटर्स का मतलब होता है किसी भी चीज़ का बहुत बुरी अवस्था में होना, जीर्ण शीर्ण अवस्था में होना, या हम बोल सकते हैं हमने कटे फटे पुराने कपड़े जैसे गरीबों के पास होते हैं, जैसे भिखारी कटे फटे पुराने कपड़े पहनते हैं, तो वो भी बहुत मतलब कपड़ों की सेंस में भी हम ये वर्ड यूज करते हैं इन टेटर्स। तो मैंने दोनों आपको बता दिया कि कैसे ये वर्ड यूज होगा। अगला हमारा शब्द है पेट्रोटिज्म। यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ। पेट्रोटिज्म होता है अपने देश के प्रति प्यार, देशभक्ति, राष्ट्रभक्ति, स्वदेश प्रेम, उसे बोला जाएगा पेट्रोटिज्म। अगला हमारा शब्द है इम्प्यूटेशन। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इम्प्यूटेशन का मतलब होता है किसी पे किसी तरह का कोई आरोप लगाना, लांछन लगाना, इल्जाम लगाना, एलिगेशन लगाना किसी पे किसी तरह का, दैट इज कॉल्ड इम्प्यूटेशन। अगला हमारा शब्द है एनमिटी। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एनमिटी का मतलब होता है किसी से दुश्मनी, शत्रुता या बैर रखना, दैट इज कॉल्ड एनमिटी। अगला हमारा शब्द है सेडिशन। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। सेडिशन का मतलब होता है सरकार के खिलाफ बगावत करना, हुड़दंगबाजी करना, या अपने ही देश के खिलाफ राजद्रोह करना, विद्रोह करना, किसी तरह का दंगा करना, दैट इज कॉल्ड सेडिशन। अगला हमारा शब्द है यूनिफॉर्मिटी। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। यूनिफॉर्मिटी का मतलब होता है चीजों में समानता होना, एक रूपता होना, समरूपता होना, उसे बोला जाएगा यूनिफॉर्मिटी। अगला हमारा शब्द है कन्फॉर्मिटी। दोनों ये सिमिलर वर्ड है, देख लीजिए, यूनिफॉर्मिटी और कन्फर्मिटी सिर्फ थोड़ा थोड़ा ही फर्क है। कन्फर्मिटी का मतलब होता है किसी भी तरह के जो नियम या कानून बने हैं तो सभी उसको फॉलो कर रहे हैं, वो, वो अनुरूपता है उसमें, उसके अनुकूल ही सब काम हो रहा है, समानता होना, compliance with rules regulations, that is called conformity. अगला हमारा शब्द है रिजेंटमेंट। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। रिजेंटमेंट का मतलब होता है किसी बात को लेकर नाराजगी होना, नाखुशी जताना, क्रोधित होना, उसे बोला जाएगा रिजेंटमेंट। पर्पोर्टेड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। पर्पोर्टेड का मतलब होता है कहीं कहीं सुनाई कोई बातें जो कि वैसे ही बोल बोली जाए, सो कॉल्ड, या फिर अनुमान अनुमान लगाया जाए कि ऐसा भी है, सपोज किया जाए, र्यूमर्ड, अफवाहें, उन्हें बोला जाता है पर्पोर्टेड। बोर्ड्स यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। बोर्ड्स का मतलब होता है किसी कोई घटना होने वाली है तो उसकी भविष्यवाणी करना पहले से ही, जैसे आ, मौसम के बारे में बताया जाता है कि बारिश होने वाली है, बर्फ पड़ने वाली है, तो इस तरह से आप समझ सकते हैं भविष्यवाणी करना, शकुन बताना, दैट इज कॉल्ड बोर्ड्स. अगला हमारा शब्द है केओस। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। केओस का भी मतलब होता है अव्यवस्था की स्थिति, गड़बड़ की स्थिति, डिसऑर्डर की स्थिति, टर्मोइल की स्थिति, उसे बोला जाएगा केओस। अगला हमारा शब्द है डिटेंशन। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। डिटेंशन का मतलब होता है किसी को बंदी बना देना, नजरबंद करना, कैद करना, जेल में डाल देना, कारावास में डाल देना, दैट इज कॉल्ड डिटेंशन। अगला हमारा शब्द है अब्सर्ड। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अब्सर्ड का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो कि मूर्खतापूर्ण हो, एकदम सिल्ली जैसी हो, सिलीपन करना, फुलिशनेस करना, बेतुकी कोई बात, उसे बोला जाएगा अब्सर्ड। अगला हमारा शब्द है रिप्राइजल। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। रिप्राइजल का मतलब होता है इसका मतलब होता है कि बदले की कार्रवाई करना, प्रतिशोध लेना किसी से किसी तरह का, और खासकर ये आर्मी के द्वारा लिया जाना, उसे बोला जाएगा रिप्राइजल। अगला हमारा शब्द है रेमनेंट्स, यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। रेमनेंट्स होता है शेष या किसी भी चीज़ के अवशेष बचना, जो पीछे बचे हुई चीज़ें कुछ होती हैं, लेफ्ट ओवर्स, रिमेन्स, स्क्रैप्स, उसे बोला जाएगा रेमनेंट्स। अगला हमारा शब्द है रिकॉन्सिलिएशन, और ये लास्ट वर्ड है वीकली वोकैबुलरी के रिवीजन का। रिकॉन्सिलिएशन का मतलब होता है दो व्यक्तियों के बीच में या फिर दो देशों के बीच में संबंध अच्छे नहीं है और उनमें एकदम से पुनः मैत्री हो जाए, उनके संबंध अच्छे हो जाए, पुनर्मिलन होना, उसे बोला जाता है रिकॉन्सिलिएशन। या हम बोल सकते हैं किसी भी चीज़ का आपस में मिलान करना, मेल जोल करना, पुनर्मिलन होना, दैट इज कॉल्ड रिकॉन्सिलिएशन. तो ये रिकॉन्सिलिएशन जो वर्ड है वीकली वोकैबुलरी के रिवीजन का अंतिम शब्द था। अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, बीच में मैं बोलना भूल गया। अगर आपको मेरा प्रयास थोड़ा सा अच्छा लगा हो, फ्रूटफुल लगा हो, आपको थोड़ा सा फ़ायदा पहुंच रहा हो मेरे प्रयास से, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.